हेलो बच्चों, welcome to my channel Sahu science classes. तो बच्चों, हर स्टूडेंट अपनी तरफ से परीक्षा के लिए बेहतरीन तैयारी करता है। परीक्षा देने के बाद रिजल्ट का स्ट्रेस और इंतज़ार शुरू हो जाता है और फिर चलता है पास और फेल का खेल। यूपी बोर्ड परीक्षा में टॉप करने वाले स्टूडेंट्स को सरकार की तरफ से प्रोत्साहन राशि दी जाती है। इससे topper स्टूडेंट्स का तो मनोबल बढ़ता ही है, नेक्स्ट बैच के छात्र भी अपनी तैयारी को लेकर ज़्यादा अलर्ट हो जाते हैं। वह डबल मेहनत करने के लिए खुद को तैयार कर लेते हैं। हर साल की तरह इस साल भी उत्तर प्रदेश सरकार दसवीं और बारहवीं परीक्षा में टॉप करने वाले स्टूडेंट्स को इनाम देकर प्रोत्साहित करेगी। योगी पार्ट वन सरकार में डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य लोक निर्माण मंत्री थे। उन्होंने घोषणा की थी कि यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटर रिजल्ट सूची में टॉप टेन स्थान प्राप्त करने वाले ऐसे छात्र छात्राओं के नाम पर सड़क का नामकरण किया जाएगा जिनके घर के पास पक्की सड़क नहीं है। इन सड़कों की मरम्मत यूपी सरकार कराएगी और इसके बाद इसका नामकरण उस छात्र या छात्रा के नाम पर किया जाएगा। पिछले साल के गिफ्ट्स पर नज़र डालें तो उत्तर प्रदेश सरकार ने यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटर टॉपर्स को एक एक लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि और एक एक लैपटॉप दिया था। उम्मीद की जा रही है कि इस साल भी योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली यूपी सरकार topper स्टूडेंट्स को एक लाख रुपए और एक लैपटॉप बांटेगी।